हेलो स्टूडेंट, आपके अपने channel Vinay Sharma big B of physics में आपका स्वागत है। तो ये बहुत दिनों से चल रहा था, जब से AIIMS में सेकंड राउंड का जो वेकेंट सीटों की इक्वेशन जारी हुई है, तब से ये लग रहा था कि AIIMS में इतनी सीटें खाली हो गई हैं तो कितने नंबर पर कौन सा AIIMS मिल सकता है, क्या लो रैंक तक भी अब AIIMS मिलेंगे क्या? तो ये सारे सवाल बच्चों के मन में है, लगातार कॉल और व्हाट्सअप आ रहे थे, तो उन सारे सवालों का जवाब हम इस वीडियो में देने वाले हैं, तो आप वीडियो में अंत तक बने रहें। और जो भी लोग कोई पर्सनल सवाल अगर पूछना चाहते हैं तो हमारा WhatsApp number nine eight two six zero three double two eight two, उस पर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। लेकिन व्हाट्सअप करने के पहले आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है। चलिए तो शुरू करते हैं। सबसे पहले अपन शुरू करते हैं पिछले सा पिछला जो राउंड था, राउंड वन, उसमें क्या इक्वेशन बना AIIMS का। तो AIIMS दिल्ली के बाद जो नंबर दो गया था वो गया था AIIMS भुवनेश्वर। AIIMS भुवनेश्वर जो है वो 569 रैंक पर चला गया एआईआर पर। इसके बाद AIIMS भोपाल 589 पर गया, फिर जोधपुर 786 पर, फिर ऋषिकेश 1300 पर, फिर रायपुर 1572 पर, फिर पटना 1850 पर, फिर नागपुर 2537 पर, इसके बाद राजकोट 3085 पर, फिर तेलंगाना 3086 पर, फिर मंगलगिरी 3127 पर, फिर भटिंडा 3424 पर, फिर गुवाहाटी 3821 पर, इसके बाद गोरखपुर 4081 पर, इसके बाद रायबरेली 3882 पर, इसके बाद कल्याणी 4374 पर, इसके बाद हिमाचल 4980 पर, इसके बाद देवधर 5150 पर, और लास्ट जो गया था AIIMS वो गया था जम्मू 6078 पर। तो ये फर्स्ट राउंड के बाद ये इक्वेशन थी। अब लेकिन जब सेकंड राउंड की अपन बात कर रहे हैं तो सेकंड राउंड में अपन ने क्या देखा कि बहुत सी सीटें वेकेंट हुई हैं। तो सबसे पहले AIIMS जोधपुर में आप देखें तो जनरल में दो, ओबीसी में तीन, एससी में चार, एसटी में एक और ईडब्ल्यूएस में दो सीटें वेकेंट हैं।
तो AIIMS जोधपुर के लिए हम अब मान रहे हैं कि ईडब्ल्यूएस में 1724 रैंक तक, जनरल में 799 रैंक तक, ओबीसी में 1665 रैंक तक, एससी में 13,416 तक और एसटी में 19,311 तक। ये वो रैंक रहेगी ऑल इंडिया जिसमें आपको AIIMS जोधपुर मिल सकता है। मतलब AIIMS जोधपुर का जनरल का कटऑफ हम मान रहे हैं ए I R आठ सौ, ठीक है। अब बात कर लेते हैं AIIMS भोपाल की। तो AIIMS भोपाल में जनरल का कटऑफ हम मान रहे हैं 625 ए I R, OBC का 1385, एससी का 9948, एसटी का 16854। ये हम ऑल इंडिया रैंक मान रहे हैं। इस रैंक तक आपको सेकेंड राउंड में AIIMS मिल सकता है। इसके बाद AIIMS भुवनेश्वर की बात कर लें तो इसमें ईडब्ल्यूएस की कोई सीट खाली नहीं है, एसटी की कोई सीट खाली नहीं है, जनरल की 2 सीटें खाली हैं, ओबीसी की 4 और एससी की 1। तो हम जनरल में मान रहे हैं 580 AIR तक, ओबीसी में मान रहे हैं बारह सौ पंचानवे AIR तक, एससी में मान रहे हैं बारह हज़ार पाँच सौ चौंसठ AIR तक और AIIMS भुवनेश्वर मिल जाना चाहिए। इसके बाद बात करते हैं AIIMS भटिंडा की। तो AIIMS भटिंडा जो है इसमें जनरल में 12 सीटें खाली हैं, ईडब्ल्यूएस में 4 हैं, ओबीसी में 7 हैं, एससी में 2 हैं, एसटी में 3 हैं। तो इसका जो हम कटऑफ मान रहे हैं फाइनल, वो मान रहे हैं जनरल में 648 तक, ईडब्ल्यूएस में 641 तक, नंबर में बता रहे हैं मार्क्स में 648 मार्क्स तक मिल जाना चाहिए, 641 मार्क्स तक ईडब्ल्यूएस में, ओबीसी में 642 मार्क्स तक, एससी में 570 मार्क्स तक और एसटी में 540 मार्क्स तक ये AIIMS भटिंडा आपको मिल जाना चाहिए। इसके बाद AIIMS राजकोट की बात करें तो इसमें जनरल में 12 सीटें खाली हैं, ईडब्ल्यूएस में 2, ओबीसी में 9, एससी में 4 और एसटी में 3 सीटें इसमें खाली हैं। तो इसमें जो हमारा कटअप जा रहा है AIIMS राजकोट में, वो जा रहा है जनरल में छः सौ बावन नंबर तक मिल जाना चाहिए, ईडब्ल्यूएस में 646 नंबर तक, ओबीसी में 646 नंबर तक, एससी में 575 तक और एसटी में 545 तक ये मिल जाना चाहिए। इसके बाद जो सबसे लास्ट में जाएगा AIIMS, लेकिन अभी यहाँ पे बता देते हैं AIIMS जम्मू। AIIMS जम्मू में जनरल की 15 सीटें खाली हैं, ईडब्ल्यूएस की 4, ओबीसी की 11, एससी की 3 और एसटी की 1। तो AIIMS जम्मू का हम मान के चल रहे हैं कि 635 वो नंबर होना चाहिए जिसमें AIIMS जम्मू मिलेगा जनरल में। इसके बाद ईडब्ल्यूएस में वो नंबर हम मान रहे हैं 633, ओबीसी में भी 633 और एससी में हम मान रहे हैं 550 और एसटी में वो नंबर हम मान रहे हैं 522। 522 नंबर तक अगर आपके हैं तो आपको AIIMS मिल सकता है एसटी कैटेगरी में। अब मंगलगिरी की बात कर लें तो AIIMS मंगलगिरी में जनरल में 8 सीटें खाली हैं, ईडब्ल्यूएस में 3 हैं, ओबीसी में 17 हैं, एससी में 2 हैं और एसटी में 1 है। तो मंगलगिरी का जो हम मान के चल रहे हैं वो कटअप मान के चल रहे हैं, जनरल का 648 जाएगा, ईडब्ल्यूएस का 640, ओबीसी का 643, एससी का जाएगा 565 और एसटी का जाएगा 545 तक। AIIMS हिमाचल प्रदेश की बात कर लें तो जनरल की 11 सीटें खाली हैं, ईडब्ल्यूएस की 5 हैं, ओबीसी की 4 हैं, एससी की 2, एसटी की 1। तो AIIMS हिमाचल में हम मान के चल रहे हैं कि 642 जनरल, ईडब्ल्यूएस 636, ओबीसी 636, 570 एससी और एसटी का 535 तक जाना चाहिए। AIIMS गुवाहाटी की बात करें तो जनरल का 13, ईडब्ल्यूएस की 3, ओबीसी की 11, एससी की 3 और एसटी की 2 सीटें खाली हैं। तो हम आपको बता दें कि AIIMS पर और राउंड 2 में ऑल इंडिया राउंड 2 पर भी लगातार लाइव सेशन भी अपने रहेंगे। तो अगर आपके कोई डाउट हो तो आप उन लाइव सेशन में आकर भी पूछ सकते हैं। आपको करना क्या है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, फ्री आपको अपने कमेंट या अपने डाउट लिखने हैं हमारे व्हाट्सअप नंबर nine eight two six zero three double two eight two पर भी आप व्हाट्सअप कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके। तो गुवाहाटी का हम मान रहे हैं जनरल 645 नंबर तक भरेगा, ईडब्ल्यूएस 633 नंबर तक, ओबीसी 636 तक, 555 तक एससी और एसटी 545 तक। AIIMS तेलंगाना की बात कर लें तो AIIMS तेलंगाना में ईडब्ल्यूएस की एक सीट खाली है, जनरल की 5 है, ओबीसी की 4 है, एससी की 3 है, एसटी की कोई सीट खाली नहीं है। तो AIIMS तेलंगाना में हम मान के चल रहे हैं कि 600 ईडब्ल्यूएस जो है वो 636 नंबर तक मिल जाएगा, जनरल 651 तक और ओबीसी 640 तक, एससी 562 तक। AIIMS देवधर की बात करें तो इसमें ईडब्ल्यूएस की 4 सीटें खाली हैं, जनरल की 15 है, ओबीसी की 12 है, एससी की 4 है और एसटी की 3 है। तो AIIMS देवघर की बात करें तो ईडब्ल्यूएस में 635 नंबर तक, जनरल में 640 तक, ओबीसी में 635 तक, एससी में 555 तक और एसटी में 525 नंबर तक ये मिल जाना चाहिए।
गोरखपुर AIIMS की बात करें तो जनरल में 26 हाईएस्ट सीटें जो है वो गोरखपुर में खाली हैं, जनरल में 26 खाली हैं, ईडब्ल्यूएस में दो हैं, ओबीसी में 12 हैं, एससी में सात हैं, एसटी में पाँच हैं। तो हम गोरखपुर का मान के चल रहे हैं कि 641 नंबर तक जनरल में मिल जाना चाहिए, ईडब्ल्यूएस में 640 तक मिल जाना चाहिए, ओबीसी में भी 640 तक मिल जाना चाहिए, एससी में 560 तक मिल जाना चाहिए और एसटी में 540 तक मिल जाना चाहिए AIIMS गोरखपुर। चलिए अगला देख लेते हैं AIIMS कल्याणी। AIIMS कल्याणी में ईडब्ल्यूएस की सात सीटें खाली हैं, जनरल की 26, ओबीसी की 19, एससी की तीन और एसटी की तीन। तो इस हिसाब से AIIMS कल्याणी जो लग रहा है ईडब्ल्यूएस का कटअप 635 जाएगा और जनरल का जो कटअप है वो छः सौ उनतालीस लग रहा है और ओबीसी का कटअप लग रहा है 635, एससी का कटअप लग रहा है 555 और एसटी का कटअप लग रहा है 530। AIIMS नागपुर की बात कर लें तो ईडब्ल्यूएस की तीन सीटें खाली हैं, जनरल की 12, ओबीसी की 14, एससी की 4, एसटी की 2। तो AIIMS नागपुर का जो कटअप लग रहा है ईडब्ल्यूएस का वो लग रहा है 648, जनरल का लग रहा है छः सौ तिरपन, ओबीसी का छः सौ इक्यावन और एससी का पाँच सौ तिरानबे और एसटी का 550। पटना की बात कर लें AIIMS पटना का तो ईडब्ल्यूएस की दो सीटें खाली हैं, जनरल की 12, ओबीसी की 13, एससी की 5 और एसटी की 3। तो इस हिसाब से जो पटना का कटअप लग रहा है वो लग रहा है ईडब्ल्यूएस का छः सौ चौवन के आसपास जाएगा, जनरल का छः सौ अंठावन के आसपास 658 और ओबीसी का जो है 656, एससी का 592 और एसटी का 565 के आसपास जाना चाहिए। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दूसरे लोगों तक शेयर करें। कम से कम एक दिन के लिए आपने व्हाट्सएप स्टेटस पे हमारा वीडियो ज़रूर लगाएं। हम बिना किसी कॉस्ट के पूरी काउंसलिंग में आपकी मदद कर रहे हैं। हमारा उद्देश्य पेड काउंसलिंग ना करके फ्री ऑफ कॉस्ट में स्टूडेंट के हित में काम करना है। तो आपका इतना उद्देश्य जरूर होना चाहिए कि आप हमारी मदद के लिए अपने व्हाट्सएप स्टेटस पे एक दिन के लिए हमारे वीडियो को लगाएं, मैक्सिमम लोगों तक शेयर करें और उनसे कहें कि वो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में सब्सक्राइब करें। चलिए अगला देखते हैं। अगला जो AIIMS है वो है रायबरेली AIIMS. इसमें ईडब्ल्यूएस की तीन सीटें खाली हैं, जनरल की 22, ओबीसी की 14, एससी की 6 और एसटी की 2। इसका जो कट ऑफ हम मान रहे हैं ईडब्ल्यूएस का 640 चला जाएगा, जनरल का 645 तक जाएगा, ओबीसी का 640 तक जाएगा, एससी का 570 और एसटी का 545 तक चला जाएगा। रायपुर AIIMS की बात कर लें तो ईडब्ल्यूएस की दो सीटें खाली हैं, जनरल की 6, ओबीसी की 10, एससी की 4 और एसटी की 2। तो रायपुर का जो हम कटअप मान के चल रहे हैं वो मान रहे हैं ईडब्ल्यूएस का चला जाएगा छः सौ तिरपन तक, और जनरल का चला जाएगा छः सौ तिरसठ, ओबीसी का चला जाएगा छः सौ पचपन और एससी का पाँच सौ नब्बे तक और एसटी का पाँच सौ बहत्तर तक जाना चाहिए। इसका जो लास्ट AIIMS बचता है वो है AIIMS ऋषिकेश। AIIMS ऋषिकेश का नंबर लास्ट पे ज़रूर आ रहा है, लेकिन अच्छा AIIMS है। इसकी रैंकिंग हम आपको बता दे रहे हैं अभी कौन सी आने वाली है। तो ईडब्ल्यूएस की तीन सीटें खाली हैं, जनरल की बारह, ओबीसी की नौ, एससी की चार और एसटी की दो। तो हमें लग रहा है जो वो लग रहा है कि इसमें जो है ईडब्ल्यूएस में छः सौ अंठावन तक जाएगा, जनरल में सत्रह सौ सत्रह सौ रैंक और लगभग छः सौ छियासठ मार्क्स, ओबीसी में छः सौ उनसठ मार्क्स, एससी में छः सौ दो तक और एसटी में पाँच सौ पचासी तक AIIMS ऋषिकेश फिल होना चाहिए। एक बार हम रैंकिंग बता देते हैं, जिस हिसाब से राउंड वन में सीटें क्लोज हुई हैं उस हिसाब से AIIMS दिल्ली नंबर एक है, AIIMS भुवनेश्वर नंबर दो है, AIIMS भोपाल नंबर तीन पर है, AIIMS जोधपुर नंबर चार पर है, AIIMS ऋषिकेश नंबर पाँच पर है, रायपुर छः पर है, पटना सात पर है, नागपुर आठ पर है, राजकोट नौ पर है, तेलंगाना दस पर है, मंगलगिरी ग्यारह पर है, भटिंडा बारह पर है, गुवाहाटी तेरह नंबर पर है, गोरखपुर चौदह नंबर पर है, रायबरेली पंद्रह नंबर पर है, कल्याणी सोलहवें नंबर पर है और हिमाचल प्रदेश सत्रहवें नंबर पर है, देवधर अठारह नंबर पर है और जम्मू AIIMS जो है ये अठारहवें नंबर पर जम्मू AIIMS है। तो इस हिसाब से देखा जाए पूरे हिसाब किताब को देखकर तो जम्मू AIIMS जो है लास्ट AIIMS है जो फिल होगा। तो कटऑफ हम आपको बता देते हैं, मार्क्स वाइज भी हम मान के चल रहे हैं सात हज़ार दो सौ रैंक तक अगर आपकी जनरल में है तो आपको AIIMS जम्मू मिलेगा। अगर ईडब्ल्यूएस में सात हज़ार आठ सौ तक है, ओबीसी में सात हज़ार आठ सौ तक, ईडब्ल्यूएस में आठ हज़ार तीन सौ तक, एससी में आपकी रैंक छियालीस हज़ार से सैंतालीस हज़ार के बीच में और एसटी में आपकी रैंक पैंसठ हज़ार से सड़सठ हज़ार के बीच में कहीं है तो आपको AIIMS SECOND ROUND में मिल सकता है। जनरल में हम मान रहे हैं छः सौ बत्तीस, ईडब्ल्यूएस में हम मान रहे हैं छः सौ चौबीस, ओबीसी में हम मान रहे हैं छः सौ अट्ठाईस और एससी में हम मान रहे हैं पाँच सौ बयालीस, एसटी में हम मान रहे हैं पाँच सौ चौबीस। वो लास्ट कट ऑफ होना चाहिए जिसमें AIIMS मिलेगा। तो चलिए आप सभी को हमारे तरफ से पहले से ही बहुत बहुत बधाई दी जाती है और हम दुआ करते हैं कि आपको AIIMS मिले। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और अगर आपके कोई और डाउट है तो आप हमें व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सअप नंबर हम आपको बता देते हैं, आप इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है nine eight two six zero three double two eight two. इस पर आप अपने क्वेश्चन भेज सकते हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है आपने पहले चैनल को सब्सक्राइब किया हो तभी आपके क्वेश्चन हम कंसीडर कर पाएंगे। अगर आप कमेंट बॉक्स में भी क्वेश्चन लिखते हैं तो आपके आंसर दिए जाएंगे, लेकिन आपने चैनल को सब्सक्राइब किया हो ये पहले ज़रूरी है। चलिए, तो विनय शर्मा बिग बी आप फिजिक्स चैनल आपका अपना चैनल है। Thanks for watching, please subscribe our channel.